पूरे हफ़्ते के टिफ़िन के आइडियाज़ मैं लेकर आई हूँ। उसके लिए सबसे पहले मैंने टिफ़िन में भरता डाल दिया है, मैक्रोनी डाल दिया है, बहुत tasty लगती है बच्चों को टिफ़िन में। और ये खजूर की बर्फ़ी और सभी रेसिपीज़ मेरे चैनल पर अवेलेबल है, आप देख सकते हैं। पेपर नैपकिन रखने के बाद चपाती को बटर पेपर में पैक करके वो भी रख दिया है। और मोल्ड में मैंने फ्रूट्स डाल दिए हैं, फ्रूट्स में मैंने पेयर्स दिए हैं। और बस टिफ़िन तैयार है। सेकंड टिफ़िन देखिए, भिंडी डाली है, स्प्राउट्स मैक्रोनी के साथ दिए हैं और साथ ही साथ फ्रूट्स में मैंने तरबूज रख दिए हैं। और पेपर नैपकिन हाथ पोंछने के लिए मैं ज़रूर दे देती हूँ। और बटर पेपर में चपाती को पैक करके वो भी रख दिया है। एक बॉइल्ड एग दिया है। अगर आप टिफ़िन में अंडा नहीं देते हैं तो उसे स्किप करें। ओरियो बिस्किट रख दिए हैं, भीगे हुए बादाम रख दिए हैं। ये टिफ़िन भी तैयार है। नेक्स्ट टिफ़िन देखिए। सबसे पहले मैंने पिंडी छोले डाल दिए हैं, बूंदी का रायता डाल दिया है और पिंडी छोले के साथ पूरियाँ बहुत अच्छी लगती है तो पूरी रख दी है पेपर नैपकिन रखने के बाद बटर पेपर में पैक करके। और आम रख दिए हैं फ्रूट्स में और एक लोटो चोको पाए रख दिया है। बस ये टिफ़िन भी तैयार है। अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आ रही है तो चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें। चलिए नेक्स्ट टिफ़िन देखते हैं। नेक्स्ट टिफ़िन के लिए मैंने आलू की सब्जी जो बिना अनियन बिना लहसुन के बनी है और खीर डाल दिया है, हलवा डाल दिया है, पूरियाँ बटर पेपर में पैक करके रख दी है और साथ ही साथ मैंने ये काले चने भी दिए हैं और दूसरे मोल्ड में ये एक कोकोनट कुकी रख दी है। जैसा कि मैंने पहले भी बताया, सभी रेसिपीज़ मेरे चैनल पर अवेलेबल है। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मैं अवेलेबल करा दूँगी, आप वहाँ भी देख सकते हैं। चलिए नेक्स्ट टिफ़िन देखते हैं। नेक्स्ट टिफ़िन के लिए मैंने मैक्रोनी पास्ता बनाया है और अंडा भुर्जी वो भी मैंने डाल दी है। एक चपाती बटर पेपर में पैक करके डाल दी है। चिप्स रख दिए हैं। बच्चों के फेवरेट स्नैक्स मैं टिफ़िन में ज़रूर देती हूँ और आम भी दे दिए हैं। बच्चों के फेवरेट स्नैक्स साथ में देने से बच्चे खुश होके पूरा टिफ़िन फिनिश करके आते हैं। अब नेक्स्ट टिफ़िन देखते हैं। उसके लिए मैंने जीरा राइस डाले हैं और साथ में मैं कड़ी पकोड़ा दूँगी। बहुत ही delicious ये कड़ी पकोड़ा बना है, आप ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई करें। और आम दिए हैं फ्रूट्स में और कड़ी को मैंने कवर कर दिया है। वैसे इस टिफ़िन में कवर करने की ज़रूरत होती नहीं है, ये बिल्कुल सेफ रहता है। स्पून को मैं हमेशा ही पैक करके देती हूँ जब भी राइस देती हूँ। और बच्चे के फेवरेट स्नैक्स भी दे दिए, ये टिफ़िन भी तैयार है। Thank you.